फाइनली रियलमी ने अपना एक और नया smartphone Realme C65 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ मोटोरोला कंपनी का popular smartphone Moto G34 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ रियलमी के C65 को दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में फोर जी बी की रैम और sixty four G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ moto G34 5G को दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में फोर जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। अगर moto G34 5G का प्राइस फाइव हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा है तो आप लोगों को ज़्यादा स्टोरेज का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एक तरफ रियलमी का C65 जो कि पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आप लोगों को मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स थ्री डबल जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में moto G34 5G भी पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आप लोगों को क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक तरफ moto G34 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लाख थर्टी सेवन थाउजेंड निकल के आता है, वही दू-, वही दूसरी तरफ रियलमी के C65 का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लाख थर्टी थ्री थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ moto G34 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ रियलमी के C65 का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है, जो कि गेमिंग वाइज थोड़ा बेस्ट आता है रियलमी का C65। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ रियलमी की C65 में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की सिर्फ एच डी प्लस पाँच वाली I P S display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto G34 5G में सिक्स पॉइंट फाइव इंच की सिर्फ एच डी प्लस पाँच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो रियलमी के C65 में सिंगल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट aperture देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto G34 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट aperture देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा टू मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। इन दोनों स्मार्टफोन में आप लोगों को डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद भी खासकर सेल्फी के मामले में बेटर हो जाता है मोटो का G thirty four five G. Sixteen megapixel का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ रियलमी के सी सिक्सटी फाइव में सिर्फ एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर एफ टू पॉइंट ओ अपर्चर देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद भी moto G thirty four five G में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि रियलमी के सी सिक्सटी फाइव में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ मोटो के जी थर्टी फोर फाइव जी में फाइव थाउजेंड एम ए एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, ट्वेंटी वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ रियलमी की सी सिक्सटी फाइव में भी फाइव थाउजेंड एम ए एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, सिर्फ फिफ्टीन वाट के ही फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी कम से कम प्राइस में एक अच्छे प्रोसेसर के साथ साथ एक अच्छा कैमरा स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हैं, जिसके फ्रंट और बैक दोनों में काफी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाए, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाए, ज्यादा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाए, तो मैं आप लोग तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग फाइव हंड्रेड रुपीज ज्यादा खर्च करके मोटो के जी थर्टी फोर फाइव जी को ही बाई करें।